विज्ञान भैरब तंत्र की इस सीरीज में आपका स्वागत है इस वीडियो सीरीज में हम शिव और पारवती के बीच के समवात की बात करेंगे जिसमें ज्ञान, मुक्ती या मोक्षपानी की 112 विदियो का वर्णन है जो भगवान शिव द्वारा पारवती को बताए गए तो सबसे पहले तंत्र को समझते हैं तंत्र के मामले में लोगोंने कुछ गलत धारनाई बना रखी है जादतर लोग तंत्र को संभोग से जोड़ कर देखते हैं हलाकि तंत्र का मतलब होता है तरीका, विदी तंत्र की इन विदियों में जादतर जो चर्चा हुई है वो ग्यान मार्ग, भक्ती मार्ग और कर्म का मार्ग है विज्यान भहरव तंत्र की सभी विदियों में परम ग्यान को पाने के मार्ग है और उन विदियों के बीच आपको भहुत कुछ ऐसा प्राप्थ हो जाता है जिससे सादक भटक जाता है जैसे तंत्री विद्या वशीकरण जादू टोना इत्यादी परंतु विज्यान भैरप तंत्र का यह उपयोग नहीं बल्कि इसका उद्यश तो परम ज्यान पाने का है तो चलिए आज विज्यान भैरप तंत्र की 112 ध्यान विदियों में कुछ विदियों के बारे में जानेंगे बाकी विदियां आपको मेरे आने वाले वीडियोज में मिल जाएंगी तो पहला मार्ग है कर्म मार्ग में सांस की धारना का जैसे सांस बाहर आती है तो हम उसे सांस को छोड़ना कहते हैं जिसे रेचक भी कहा जाता है और विज्यान भैरव तंत्र में उसे प्राण सांस कहा गया है मतलब जब प्राण या रेचक शब्द आए तो उसका मतलब होता है सांस को छोड़ना और ठीक वैसे ही सांस को अंदर लेने को हम सांस का लेना कहते हैं जिसे पूरक भी कहा जाता है और विज्यान भैरव तंत्र में इसे अपान सांस या जीव कहा गया है तो जब हम सांस को अंदर लेते हैं तो अंदर लेने के बाद कुछ देर रुकते हैं और ठीक वैसे ही जब हम सांस को भार छोड़ते हैं तो स्वास को बाहर छोड़ते समlair फिर हम कुछ देर रुकते हैं। तो स्वास को भीतर लेने के बाद रुकना और स्वास को छोड़ने के बाद जो रुकना होता है। यानि आती जाती सांसों के बीच में जो गैप है जो एक अंतराल है एक ठहराव है उसे कुम्भग वी कहा जाता है तो विज्ञान भैरफ तंत्र में पांच धारनाएं स्वास पर है भैरफ यानि शिव कहते हैं उर्जा के बनने और बिखरने के सौबाफ से ही बाहर आता हुआ स्वास और अंदर जाता हुआ जीव स्वास निरंतर चलता रहता है इन दोनों ही स्वास की उत्पत्ती बिंदु पर भैरफ की शक्ती की भावना करने पर उसका भैरफ स्वरू प्रकट होता है दूसरी धारना अंदर आती हुई स्वास अंदर आने के बाद और बाहर जाती ह प्रण प्रण शक्ति और जीव शक्ति ना बाहर जाए ना अंदर आए उस मध्यस्तिती को विक्सित करने पर सादक अपने भैरफ स्वरूप को पहचान लेता है चोथी धाड़ना बाहरी कुम्बग और आंतर कुम्बग की मध्यस्तिती के विकास करने पर प्राण और अपान शान्थ होने पर चंचलता शान्थ होकर चेतना का शान्थ स्वरूप प्रकाशित होता है तो पहली ये चारो धार्णाय स्वास पर हैं एक जैसी ही प्रतीत होती है भगवान शिव इन धार्णाओं के बारे में बताते हैं कि उर्जा के स्वभाब की वज़े से ये सांस चलती रहती है स्वांस कहां से शुरू होती है उस पर विचार करने से परमूर्जा के वारे में खयाल आता है यानि अपनी स्वांसों पर ध्यान दें कि वह कैसे चल रही है आज की हमारी इस विजी लाइफ में हम इस पर इतना भी ध्यान नहीं देते कि हमारी सांस चल रही है या नहीं चल रही है यहां यह कहने का अर्थ है कि थोड़े समय के लिए बैठ जाओ और अपनी ही सांसों को देखो कि यह कहां से चल रही है कहां से आ रही है आती जाती सांसों के बीच में हम कितनी देर रुकते हैं दोनों के बीच में कितना अंतराल है इसे प्रकरतिक रूप से देखें फिर धीरे-धीरे स्वांस को छोड़ने के बाद लंबे समय तक रुकें और उससों रुकने पर गौर करें ऐसे इस स्वांस को अंदर लेने के बाद लंबे समय तक रुकें और उस समय पर गौर करें वहाँ ध्यान दें स्वांस को रोकते समय आपके भीतर क्या-क्या होता है उसे देखते रहें इस पर ध्यान देने से आपका मन शांत हो जाएगा और हम जिन भोतिक बातों के लिए दोड़ते रहते हैं वह सभी भोतिक चिंताएं कम हो जाएंगी जैसे ही हम शान्त होकर बैठेंगे हमारी बहुत सारी परिशानिया कम होने लगेंगी और धीरे धीरे पर हम उर्जा या भैरफ सरूप क्या है उस बारे में हम जानने लगेंगे देखिए स्वांस की इस परिक्रिया से आपके अंदर जो घटना घटने वाली है वह कोई एक दिन में नहीं घटेगी आपको ये वीडियो देखकर लग सकता है कि आप दो-चार दिन बैठेंगे और स्वांस का ये परियोग करेंगे तो शायद कुछ हो जाएगा पर ये इतना आसा नहीं है स्वांस के बीच की स्थिती को पकड़ने में देड लगती है और जब आपका मन और आपके विचार शान्त हो जाएं तब ही समझना कि आपने बीच की स्थिती पकड़ ली है आपके मन में विचार चल रहे है या आपके मन में ऐसा भी विचार आता है कि हाँ अब मैंने बीच की स्थिती पकड़ ली है और मैं निर्विचार या शुन्ने की अवस्ता में हूँ तो इसका सही अर्थ ये है कि आप अभी बीच की स्तिती में नहीं है ये मन के ही द्वारा दिया जाने वाला एक धोका है अब स्वांस की पांचवी धारना प्रान और अपान वायू के आने जाने के सभी द्वार बंद करके उसकी गती रोकने पर शरीर में चीटी चलने जैसा प्रान के उपर उठने का अनुभव होता है उससे चित परम आनन से भर जाता है अर्थार्थ जब आप अपने मुँ और नाक को बंद करके स्वांस रोकने का प्रयास करते हैं और इसे थोड़ा लंबे समय तक करते हैं शुरुवात में आपसे आसानी से नहीं होगा परन्तु धीरे धीरे जब आप स्वांस को अपने भीतर रोक के रखेंगे तो स्वांस के उर्जा के उस फोर्स से आपके शरीर में चीटी चलने जैसा अनुभव होगा उस अनुभव को देखते रहने से और उसको विक्सित करने से आपको आनंद मिलेगा ध्यान देना इन सभी धार्णाओं में याद रखना है कि हमें केवल धार्णा करनी है यानि इन सब को बिना तरक लगाए गहरे में मान लेना है फिर इसमें परमात्मासे जो भी अनुभव मिलना होगा वह मिलेगा और अगर कोई अनुभव नहीं मिलता तो हम अपनी तरफ से जल्दवाजी नहीं कर सकते परमात्म मुरूपी अनुभव ये हमारे हाथ में नहीं होता जब उसकी किरपा होगी तब ये हो जाएगा आपको केवल किरिया करनी है ये विदी करनी है और पूरी तरह से परमात्मा पर समर्पित करके करना है बाके सब कुछ उसी पर छोड़ देना है और दूसरी बात ये सब करके हम केवल शान्त होंगे और उस परम उर्जा को जान पाएंगे इससे कोई भौतिक लाव या सिद्यों की आशा मत करना और इन विदियो को आप दिन में कभी भी कर सकते है आपको जब भी समय मिले इसका प्रयास करते रहे तो विज्यान भैरप का ये पहला भाग था जिसमें स्वास के उपर पांच धारनाई थी याद रखना इन पांचों धारनाओं को आपको भीतर से मान लेना है और फिर इसे परयोग करते हुए इस मान लेने को आपको स्वेहम से जानना है तो विज्यान भैरप तंत्र का अगला भाग देखने के लिए अगर चैनल पर पहली वार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं जिससे आप आध्यात्म से और घहरा जुड़ सकें तथा इसमें घहरा उतर सकें नित्य जीवन हो नित्य जीवन क्या है और क्यों कहते हैं शीव कि प्रेम किये जाने के इक्षण में धियान किये जाने इक्षण में नहीं कह रहे हैं शीव प्रेम किये जाने इक्षण में कह रहे हैं प्रेम के बार में क्यों बात कर रहे हैं श्रिफ को तो हम आधीयोगी तरब्योगी समसानवासि किस्त्वकार के सघ्ज्ञ-उपादियाओं से निभूसित करते हैं, तो श्रिफ प्रेम के बारे में क्यों बात करें। लेकिन आप देखें हमें कि श्रिफ अर्दम परवती के साथ है। शीप परवती दिराजमान जब होते हैं उनका दो प्रेम वो छलगता है और गजो फोटो है कि परवती का बोल सिदेव ता करा किसी अगॉवान का नहीं है शीव यह ता है शीव का घीय बारे या संभूख एक खिषर में, जिससे आप प्रेम करते हैं, जब आप साथ प्रेम में आविध होते हैं, आलिंगर में, चुम्बन में या संभूख में, तो उसमें ऐसे प्रमिश करो, ऐसे उत्रो, ऐसे करो, जैसे कि वह नित्य जीवन हो, प्रेम, लब, बैबल पहता है, लब प्रेव, मृत्यू, ध्यान यह एक उचेप के experience हैं ध्यान में आप डूपते हैं अब आप खोते हैं मृत्यू में तब इतने गहरायने डूपते हैं कि पुरा ही खो देते हैं वो प्रेव में आजमें अजमें डूपता है कि यह लोग कहते हैं इतना प्रक्फ़न इंमा दीत हो जाता है इन्वाकाय इन्वाभी के सामने अपनी प्रेय मिता कि छवी या कोई लड़की है तो जिस लटके से टाया करती है उसका घ्ल लाज़ दा में चलता है किस पर लेका से जोड सके तो जिसने प्रेम ही नहीं किया जदि जिसने किसी इंसान से प्रेम नहीं किया तो इस्षोर से प्रेम करने के बाद तो बहुत देखी बाद है इस्वा से प्रेम करने से पहले, किसी से प्रेम करना हो, किसी से प्रेम करने से पहले अपने आप से प्रेम करना हो, जैदि आप अपने आप से प्रेम नहीं करते हैं, तो आप अपके अदर प्रेम ही नहीं है, तो आप प्रेम किसी को दोगे कैसे, फिर वोला प्रेम हो जाएग वे से मस्तिस कत परे, कि भाई कि सदरी कितनी है, जोड़ी कितना बन जाएगा, घर कैसे बसाएगा, लाज्ट मेडियो में अग्रों डिसक्रिस क्या थे इसके लागए, जोड तो हिसाब किताब, मैथमेटिक्स का, क्या जुश को कहते हैं, मैथमेटिकल लग, ने, मैथमेटिक के साथ में, या प्रेमी के साथ में, प्रेम में ऐसे प्रभेश करो, कि जैसे वह नित्य जीवन हो, यह नित्य जीवन क्या है, पहले इसको समझ ले तो पूरी सेंटेंस समझ में आ जाएगा, नित्य जीवन, जीवन क्या है, हमरा जीवन क्या है, जो बीत चुका है, जो हो र जो आनेबला है इसको हम जीवन कहते हैं मतलग जन्म और कालखंड है इसमें जो हम गती कर रहे हैं जीवन शप terrorist करना है को इसमें एक अवधि हैं एक बंदा पएदा हुआ 1950 में मरेगा 2015 तो यह जो सिस्टी फाइव यस का एक लाइफ स्पैन हुआ जैसे इसे बड़ा होता जाता है दस्तल का हो गया बिस्तल का हो गया बिस्तल के बाद में यह उसका अतीत हो गया उब डून्टिया थिया, अभी चल रहा है व करर लेया जो जा चुका है यो आ रहा है यो ज को आपी नहीं है, जो आने वाला व आपी नहीं है, अभी है क्या, अभी ही जो है वो है नित्य जीवन, सास्षuत् यही है. वर्तमान ही नित्य जीवन है, वर्तमान को समय की परिवाशा में प्रयोग करना या समय की हिसाब से तोड़ना गलत है, समय तो अतीत हो सकता है या भविश्ट हो सकता है, वर्तमान समय का हिस्टा नहीं है, क्योंकि हर पल, हर पल, समय चुप रहा है, ये, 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 तो ये जो ह परपल समय चला जा रहा है, तो जो आप जिन्दा हो, जो जीवन आपका चल रहा है, जिसमें अभी आप हो, यही सास्वत है, यही नित्य जीवन है, जैसे मृत्यू, मृत्यू काम घटित होगी, आपकी मृत्यू अतित में घटित हो सकती है क्या, नहीं हो सकती, आपकी मृत्य लिप्वित्यू दत ना प्रफश्टृम आसीज है अभी हो सकता है। जैसे प्रेभ ना तो अतित में हो सकता है। ध्यान उन्हें आतित में इसन एक जीजे्ञ हैं अभी हो सकता है। इससे कहता है कि नित्य जीवन, ये सास्वत समय है, जो गती है समय की, ये गती horizontal होती है, जैसे आपका अतीत, आप मानिए कि एकस वाई एकसिस है, वाई एकसिस नेगेटिव ये आपका पास्ट, और वाई एकसिस पोजिटिव ये आपका भविश्य है, ये सेंटर बीच का जो है, एकस और वाई एकसिस का जो पॉइंट है, जहां जूड़ता है, ये खिसकता जा रहा है, ये आपका वरतमान है, और ये वरतमान नित्य जीवन है, जो रीत तो रहा है, लेकिन रीत नहीं भी रहा है, जो रीत रहा है, लेकिन नहीं रीत रहा है, तो इसे क्या कहेंगे आ होगा को कहते हैं कि स्वर्ग में शनाहीं होगा क्योंकि समय में रहते हैं कि मुखी काल के धाय। जी काली काली समय से परे हैं वो हर्दम है आदि शक्ति है और अभी थे हरत रहेंगी सबास अरदाव नहीं इसलिए कालातीत है काली है इसलिए महाकाल के उपर में खड़ी हुई है काली जो महाकाल के उपर में अपना पैर लगकर खड़ी हुई है काली यह बता रही है कि वो कालातीत है वो समय के बंदर में नहीं आते हैं तो स्वर्ग में जिसस कहते हैं कि वहां समय नहीं है तो तो जब आप प्रेम की खिशन में होते हैं, आलिंगर बद्ध होते हैं, वो प्रेमे पूरे डूबे होते हैं, तो उस समय आपको समय का ग्याने रहता है, समय को आप भूल जाते हैं, मन जो हैं सुन्न हो जाता है, आप भविश्च्य के बारे बर नहीं सोचते हैं उस समय, नही सास्वत है। खरदम है। क्योंकि अभी, फिर अभी, फिर अभी। इसको कहते है। नित्यजीवन। तो प्रेम में ऐसे उतरों कि जैसे आप इस नित्य जीवन में हैं। शिर ये कहरें, जैसे कि शरीर की जो बोध है, वो खतम हो जाए, आपकी जो दृष्टी है, उस दृष्टी में केबल प्रेम ही प्रेम हो, इतने गहरे उतर जाओ, इतने गहरे उतर जाओ कि तुम ही प्रेम बन जाओ, जैसे घोपियां खृष्णे ही बन जाते थे, खृष्ण बुबा दो की वर्टवाँ में ही जिए और यह सक्छ है आप यह रहे पेक्षाइशन में आम अतीत क norme आज आविसे वालशेस भाल विशक्त रहते हैं आप उसी समय वर्तमा में होते हैं वर्तमा जैसे बताएगी सव्नेका खंड नहीं है समय के डेफरेशन में वर्तमान नहीं आता है कि वनाती और भविश्च आता है तो वर्तमान में रहने की कला जो है तो स्टेंज दे प्रेजट आप इने किताब देखेंगे नेगेटिव डिस्पिलिश वैरेटी जो कि आपके अमेज़न में कोगो में फिलिप पैप में अलग-अलग जगों में फिजिकल बुक फिर साथ से ये बुक के इसाथ से एविलेबूल है उसको आप खरिज सकते हैं और पढ़ सकते हैं इसके बारे में उसमें काफी चर्चा की गई है जो लोग अतीत में जीते हैं या भविष्थ में जीते हैं उनका मं हरुँदन से भरावा होता है स्ट्रसपूल होता है या गिल्ड से भरावोता है गलत कुछ काम है थितीत में उसका पस्चादा भवविष्बें क्या होने वाला है उसका भाय है तो anxiety, fear, diabetes, जनीन की नहीं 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 आना, शर्ण में जितने सारे psychostormatic issues होते हैं, वो इसलिए होते हैं, क्योंकि हम अतीत या भविष्य में जिनने कोशच करते हैं, समय में के साथ जिनने कोशच करते हैं, वर्तमान, जो के सास्वत, जो के नित्य जीवन है, जिसमें एक गु वर्तमान में हम जीने की ख्रमता प्राथ कर लें, प्रयोग कर सकते हैं प्रेम से, क्योंकि प्रेम, ध्यान, वृत्यू, जैसे बने बताया है कि इस साथ वर्तमान भी हो सकते हैं, विष्य में नहीं हो सकता है, रातिक में हो सकता है, तो एक जर्या एक तरीका है इस उत्र को इसको प्रोड करके देखें, समझें, और इसको अपने जीवन में उतारें, और वर्तमान में जीना, अनन्द में रहना सेकें, आत्म सक्षाकार तह हो सकता है जाओ, रुख जाएं, थम जाएं, ठहर जाएं वर्तमान में, न कि घिषते रहें और पिटते रहें, लेग जाएं पेड़र नहीं हो, अतीत में एक तरफ, भविस्त में एक तरफ, अतीत की तरफ, भविस्त की तरफ, बीच में रुख जाएं, इसको कहते हैं, बुद्ध, मज्जी मार्क, बिटल पात, बीच में रुख जाएं, शान्त हो कर, तभी आपके आत्मान दस्रन होंगे, और जब मुख्य है, बारा, और उनमें से भी मुख्य है, नव, और उनमें से भी मुख्य साथ चक्र है, चक्र वाने, जहां नस नालियां सब एक होती हैं, बीच में, तो हमारे शरीर में कई चक्र है, एक मुलाधार चक्र, जहां रीड की हटी शुरूत, गुद प्रदेश है, उपर है जननेंद्रे के पीछे वह स्वादिष्टान चक्र और तीसरा है नाभी पे हैं नाभी में जो है वो मनी पूर चकर कहते हैं प्रिदाई में हैं एक चकर अनाहत चक्र फिर गले में हैं इस चकर को कहते हैं विशुद्धी चक्र और दोनों बवों के बीच में अग्या चक्र इस अग्लेश्टलस ग्लाइंडses करते हैं अंगरे जी उन्हों ने भी इन चीज़ों को माना इंडोक्राइन सिस्टम हमारे पूरवज नितनी हुजारों साल पहले इस बार कुछ जानते थे अच्छा फिर जो पीचुटरी ग्लैंट स्पीनियल ग्लैंट करते हैं आग्या चक्र फिर सहस्रार हाईपोधालमस करते हैं जब चक्र पर ध्यान देते हो पहले तो कुछ नहीं अनुभव होता है सिरफ ब्लैंकनेस आते हैं खालीपन फिर थोड़ा समय के बाल वहां स्पंदन होने लगता है तरंग का अनुभव होता है फिर तरंगों के अनुभव के पस्चात प्रकाश अनुभव में आता है तो तीन स्टेज़स है एकी साथ नहीं होगा पहले तो कुछ नहीं खालीपन होता है फिर इदी आप लोग ध्यान कर रहे हो साहज समाधी कर रहे हो बहुत दिन से ध्यान कर रहे हो आपको मैसूस होता होगा जब ध्यान में बढ़ते कुछ है वाइब्रेशन्स तरंगों का नंग बदल करके फिर जोती रूप होता है घर में कोई सो रहे हो तो उनके सिर के उपर बारा अंगुल के बीच में ऐसे हाथ करो उनका नाम लो या सिरफ हाथ करो तो वो जग जाएगा उनको छूने की ज़रूरत नहीं हमारा सूक्षम शरीर बारा अंगुल पर कथम होता है मन इतना बड़ा है इसको बाइग्यानिको ने किरेलीन फोटोग्राफी बाइगर लेकि तुम्हारे आभा मंडल का चित्र भी निकालते हैं और तुम ध्यान करते हो सुधर्शन्रेया करने के बाद आभा मंडल का चित्र लो और पहले लो बहुत बड़ा फरक होता है हमारा स सुक्षम शरीर स्टूल शरीर से बढ़ा है जब सुक्षम शरीर सिकूडता है तब हमको अच्छा नहीं लगता जब भी आपको अच्छा लगा खुशी महसुस हुई उसके साथ क्या अनुबव हुआ ऐसा लगा कुछ फैलता हुआ अनुबव में आया जब दुख होता तो क्य अनुबव करते हैं सिकूड गया हुआ जैसे कोई चीज सिकूडता हुआ अनुबव करते हैं यह जो चीज है जो सिकूडता है और फैलता है यही हमारा मन है यही हमारी चेतना है तो ना समझ लो आत्महत्या करते हैं पता क्या हो रहा उनके साथ उनका मन सिकूड गया अब श थोड़ा सा फूंक मारो प्राणायम करो बस्तरिका करो देखो तुमारे सुक्ष्म शरीर वापस यधास्तिती हो जाएगा इस विज्ञान को नहीं जानते हुए हम कितनी लोग आत्मात्या कर रहे हैं मैं आपकी जाकेट बहुत टाइट हो तो आप उससे निकलना चाहते हो कि आपका स्वेटर हो शर्ट हो या कोई भी जाकेट बहुत टाइट हो तो आप क्या अरे इससे निकलो मुक्ती चाहिए ऐसा ही मन सिकुरता है तो लगता है शरीर से हड़ जाओ इसी लिए आत्मात्या करते हैं जैसे ये लोग प्राणयम करेंगे ध्यान करेंगे क्रिया करेंगे क्या होता है सुक्ष मुशरीर फिर मजबूत होने लगता है अपना नॉर्मल स्टेट पे आ जाता है फिर गोई आत्मात्या नहीं करता तो शरीर में एक द्वादशान्त गोलते हैं बारा अंगुल के ऊपर इदर एक चक्र है सिर के ऊपर भी एक चक्र है वहाँ आपका सुक्ष मुशरीर का अन्त होता है मगर आप साधना के दरिये इसको बढ़ा होगे तो आपका सूक्षम शरीर कारण शरीर बहुत बढ़ा हो रहा है वही ईश्वर साक्षातकार है जब स्थूल शरीर से सूक्षम शरीर से अपना कारण शरीर जिसका व्यापती सब चगे है कैसा जैसे टेलिविशन का जो तरंग है वो तरंग सिरफ आपके घर में कमरे में है कि सब जगे है वो तरंग सब जगे व्यापत है ऐसे हमारे बीतर जो चेतना है वो स्थूल रूप में शरीर बना सूक्षम रूप में मन बना और कारण रूप से तरंग के रूप में सब जगे व्यापत हुआ है इसलिए इस देश में मंत्र को बहुत महत्व दिया है एक उंकार सतिनाम करता पुरण एक उंकार ही सतिनाम सच्छा नाम है वही अस्तित्व में दिया इस आवाज को तुम सुन सकते हो एक उंकार दुनिया के कन कन में उंकार है दुनिया ही नहीं पुरे विश्र ब्रह्मांड के कन कन में उंकार है अब शंकर कहते हैं प्रणवादी समुचार्या किस ओमकार का उचारण करो वो करते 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 भी तुम्हारा मन उसमें लई हो जाए तो तुम भायरव को प्राप्त करोगे भायरव अवस्ता खाली हो जाओगे तो ओमकार का ध्वनी ओमकार करने से पहले और बाद में भी तुम उस चैतन्य सत्ता में विलीन होते हो या जागरत होते हो अनहदे पात्र करने अभगने शब्दे सरिद्रते शब्द ब्रह्म्हन निश्नाता परंब्रह्मा दिगच्चते अनहद नाद को सुन लो अपने बीतर या अभगन शब्द जैसे एर कंडिशन के आवाज आ रहे है एक साथ या एक जर्णा पानी की जर्णे का आवाज सुनते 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 जब लोग आत्महत्या करने जाते हैं जब पानी में कुदने के लिए लोग जाते हैं कम लोग मरते हैं उसमें पता हैं वहाँ पानी की किनारे जाके बैठते ही या देखते ही कुछ मन में होने लगता है कुछ मन शान्त हो जाता है वैसे तलाब में नदियों में खूद के मरने वालों की संक्या बहुत कम है फंके में लटकर के मरने वाले जाता है जलकी स्रोत के पास बैठके उसकी धारा की जो खलखल को सुनते रहो वो खलखल की आवाज में नीरव में तुम अपने आपको खो देते हो उस स्तिती में तुम भाइरव के करीब हो जाते हो कि सिर्गूय कहते हैं शाप्द को सुनते सुनते फिर शप्द के परिचले जाना कि शाप्द भी कुछ समय के बाद भोज लगता है भारी लगता है आप सब को लगता है यह ना बहुत जादा लौट स्पिकर हैं बहुत जादा कोई भजन करते रहे या कोई भी काना चलता रहे लगता कब इससे मुक्ति हो जितने हम समवेदन शील होते हैं उतने हमको सूक्ष्म शब्द पसंद आने लगते हैं जो कम समवेदन शील है हार्ड रॉक पसंद करते हैं दम मोटा वो रॉक बैंड उससे क्या होता हमारे शरीर के अलग-अलग चक्रों पर भी नाद का असर होता है बेस अब्द स्पाइन पहला चक्र पर रॉक बैंड का असर होता है इसलिए उनको अच्छा लगता है फिर वहां से उपर जाएंगे नाभी नाभी में तन्तुवाद्य का असर करता है आप सितार बजाए बीना बजाए या कोई metallic scratch होता है ना कहां आपको अनुबह होता है कोई लोहे का कुर्सी या कुछ खीचे तो आपको उसका असर कहां पढ़ता है पेट में पढ़ता है नाभी से घ्रदय तक तंतुवाद्य का है तंतुवाद्य मनें तार से बनी हुई होती है सितार ओ यह सब गिटार सितार सब इदर फिर घ्रदय से लेके गले तक का असर बासुरी की है फ्लूट इंस्टुमेंट्स का है फिर वहाँ से चलोगे भ्रूमध्य में गंटी और शंग हमारे मंदिरों में भी ऐसे ही सब रखा जाता था सबसे बाहर बड़े-बड़े नगारी नबत्वोई ड्रम्स यह सब रखते थे उदर से नीचे जाते जाते घर्भ गरह में सिरफ गंटी होते हैं चोटी सी शंक होते गंटी होते हैं अब बच्चों को सुलाना हो तो रॉप म्यूजिक लगाओ कोई बच्चा नहीं सो पाएगा दूनिया पर के उनके लिए क्या पटाएं जिंगल बल जींगल चुटी सी कंटी तूटी सी आवाजों तरंग हो जलतरंग पियानों इस तरह कि इन ुई चीजों से बच्चे सोजाते हैं शांत होजाते बच्चा बोलने से पहले गाता है पहले गाले यह आप बोले गाते हैं हर व्यक्ती जीवन में गाते हैं चाहे शवर के नीचे भी गाले संगीत भी एक माध्यम है यहां शिव करें वो संगीत की मत्यम से भी तुम मुझ चैतन्य सत्ता में आ सकते हो कोई 112 विधियां है सारे जगत में ध्यान की और प्रत्येग विधी अध्वत है और 112 विधियों से आदमी परमात्मा तक पहुंच सकता है उसमें एक दूसरे से बिलकुल बिपरीत विधियां भी है को मानने वाला दूसरी विधि को बिलकुल गलत कहता है लेकिन वे 112 विधियां सभी व्यक्ति को ध्यान और सांती और आनंद और सत्य तक ले जाने का मार्क बन जाती इस ध्यान केंद पर पूरी 112 विधियों का प्रियोग करने का ख्याल है और तब पहली बार प्रिथवी पर उस तरह का प्रियोग होगा जिसने आज तक प्रिथवी पर सारे ध्यान की प्रिक्रियों को एक साथ एक जगे है हम एक भी व्यक्ति को वहाँ खोना न चाहेंगे वो किसी भी मार्क से जा सके उस मार्क पर ही उसे सुझाव दिये जा सके अब अजीब अजीब विधिया हैं जिनका आपने कभी सुना भी नहीं होगा नाम एक दो विधि मैं आप से कहना चाहूँ टिबबत में एक बहुत छोटी सी विधि है बैलिंसिंग संतुलन उस विधि का नाम है कभी घर में खड़े हो जाएं सुबह इसनान करके दोनों पैर फैला ले और ख्याल करें कि आपके बाएं पैर पर जादा जोर पढ़ रहा है कि दाएं पैर पर जादा जोर पढ़ रहा है अगर बाएं पर पढ़ रहा है तो फिर आहस्ते से जोर को दाएं पर ले जाएं दो छंग दाएं पर जोर को रखें फिर बाएं पर ले जाएं एक पंधरा दिन सिर्फ सरीर का भार बाएं पर है कि दाएं पर इसको बदलते रहें और फिर ये तिब्वती प्रियोग कहता है कि फिर इस बात का प्रियोग करें कि दोनों पर भार न रह जाए आप दोनों पैर के बीच में रह जाएं और एक तीन सब्ता है का प्रयोग और जब आप बिलकुल बीच में होंगे भार ना बाएं पर होगा ना दाएं पर जब आप बिलकुल बीच में होंगे तब आप ध्यान में प्रवेस्ट कर जाएंगे ठीक उसी छण में आप ध्यान में चले जाएंगे उपर से देखने पर लगेगा कि इतनी सी आसान बात करेंगे तो आसान भी मालूम पड़ेगी और कठिन भी मालूम पड़ेगी बहुत सरल मालूम पड़ती है दो पंतियों में कहीं जा सकती लेकिन लाखों लोगों ने इस छोटे से प्रयोग के द्वारा नबाएं पर रह जाते नदाएं पर रह जाते जैसे ही दोनों के बीच में रह जाते वैसे ही आप पाते हैं कि वो बैलंसिंग वो संतुलन आपकी consciousness का चेतना का भी बैलंसिंग हो गया चेतना भी balanced हो गई चेतना भी संतुलित हो गई तत्काल तीर की तरह बीतर गती हो जाती ऐसे 112 विधियां हैं सारे जगत में इन सारी 112 विधियों पर विश्तरत विज्ञानिक व्यवस्था इस ध्यान के इंदर में देना चाहता हूं और न केवल आपको समझाया जा सके बलकि आपको करवाया जा सके अगर एक विधि से न हो सके तो दूसरी विधि से करवाया जा सके लेकिन हम आपको उस मंदिर से निरास न लोटने दें क्योंकि 112 ये चरम विधियां हैं इस से ज़्यादा हो नहीं सकती अगर एक विधी काम नहीं करती, दूसरी करेगी, दूसरी नहीं करती, तीसरी करेगी और आपकी विधी ततकाल खोज ली जा सकती है कि कौन सी विधी आप पर काम करेगी आप पर कौन सी विधी काम करेगी इसकी खोजने की साइंस भी इसके खोजने का भी विज्ञान है और यदि हम इस समय देश के बड़े बड़े नगरों में और देश के बाहर भी ध्यान के ऐसे विज्ञान मंदिर निर्मित कर सके तो मनुस जाती के लिए जो आज सरवादिक पीडा और संटाप से गुजर रही है और जिसे कोई मार्ग नहीं दिखाई पड़ता क्योंकि जो जो हमने सोचा था कि इससे सब ठीक हो जाएगा उससे कुछ भी ठीक नहीं हुआ सोचा था कि लोगों के पास बोजन ठीक होगा तो सब ठीक हो जाएगा आज दुनिया में आदी दुनिया के पास बोजन बिलकुल ठीक है सोचा था लोगों के पास कपड़े होंगे मकान होंगे अच्छे रास्ते होंगे दवा होगी चिकिस्सा होगी बीमारियां कम होगी आज आदी दुनिया के पास सब है एक बड़ी अद्बुद घटना घटी है कि जिन के पास आज सब है वे ही सरवाधिक असांत बेचन और परेशान हो गए गरीब मुलक एक अर्थ में सोबाग गिसाली है भूखे मरते हुए मुल्क एक अर्थ में सौभाग किसाली क्योंकि अभी भी उनकी आसा जीवित है उन्हें ख्याल है कि समाजवाद आएगा धन बढ़ेगा धन बटेगा सब ठीक हो जाए ये आसा भी उन मुल्कों की तूट गई जहां ये सब ठीक हो गया है अब वे बड़ी निरासा में गहन निरासा में खड़े हो गए इतनी होपलेसनेस इतनी आसा रहित्ता कभी भी मनुस के इतहास में पैदा नहीं होई थी आज अमरीका जितना आसा हीन है उतना प्रत्वी पर कोई भी नहीं और आज अमरीका मनुस के इतहास में प्रत्वी का सरवाधिक संपन सरवाधिक सुखी हमारे अर्थों में सब कुछ जिसके पास है और फिर भी अचानक अनुभा हो रहा है कि कुछ भी पास नहीं है इतनी आसाहीन इस्थिती का कारण एक है हमने सोचा था जिन बातों से मिलेगा सब वो सब डिस इलूजनमेंट वो सब भरम तूट गए और अब हमें वापिस लोट कर सुनना पड़ेगा बुद्ध को, क्रश्न को क्राइस्ट को, मुहम्मत को क्योंकि उन्होंने बहुत बहुत बार बहुत पहले ये कहा था कि सब भी मिल जाए मनुस्य को लेकिन अगर स्वयम का अनुभव न मिले तो कुछ भी मिलता नहीं लेकिन हमें उनकी बात ख्याल में नहीं आ सकी नहीं आ सकती थी क्योंकि बात बड़ी कालपनिक मालूम पढ़ती थी बहुत ओटोपियन मालूम पढ़ती थी और जो लोग कहते थे धन मिल जाए मकान मिल जाए उनकी बात बड़ी प्रेक्टिकल और बैवहारिक मालूम पढ़ती थी इतहास का मजाक कि जो लोग बहुत प्रेक्टिकल थे वो बहुत ओटोपियन सिद्ध हुए और जो लोग बहुत ओटोपियन थे आज प्रत्वी पर वे ही सबसे ज़्यादा प्रेक्टिकल सिद्धोने के करीब लेकिन धर्म अब पुराने रास्तों से नहीं लोटाया जा सकता अब धर्म नए ही रास्तों से प्रवेस करेगा उसके नए रास्ते विज्ञानिक और तकनीकी होंगे अब जिसे एक आदमी हिमाले जाता था आज भी हम सोचते हैं एक आदमी हिमाले जाए तो ध्यान में जा सकता है लेकिन कभी हमने सोचा नहीं कि हिमाले किसलिए जाता था जितना ताप कम हो जाए वातावरण में उतना भीतर प्रवेश आसान हो जाता है लेकिन कितने लोग हिमाले जा सकते हैं लेकिन बंबई में एक air condition meditation hall हो सकता है कोई हिमाले जाने की जरूवत नहीं क्योंकि हिमाले पर जो ठंडक मिल सकती है वो बंबई में भी उपलब्ध हो सकती है अब अब हिमाले पर जाने की विर्थ की दौर धूप है अब तो ठीक बंबई के बीच बाजार में भी उतनी ही सीतलता उपलब्ध हो सकती जितने एक योगी को हिमाले की चोटी पर उपलब्ध होती थी खरलाब होता है, तो बंबई में भी ग्रेविटेशन कम किया जा सकता है तो वहां भी इतना ही उत्ताब पहुच जाएका, इतनी ही गर्मी पहुच जाएगी, अविरिश पर जिस दिन जाने का रास्ता सीधा होगा उस दिन हम बस्तियां वहां भी बसा आने वाले भविस्ट में मनुस जहां हैं वहीं सारी टेक्नलाजी और साइंस का उप्योग किया जा सकता है और वहीं सारे बवस्था की जा सकती है जो कि एक योगी को बड़ी तकलीफ़ां उठा के बवस्था करनी पड़ती थी वो विज्ञान के द्वारा संभो हो गई एक सामान आदमी के लिए भी सुलब हो सकती है विज्ञान और टेक्नलाजी का पूरा प्रियोग करके ही इस मंदिर को ध्यान के मंदिर को निर्मित करना है ये ध्यान का मंदिर मंदिर सिर्फ इसी अर्थों में होगा कि वो ध्यान का है अन्य था वो एक विग्यानिक प्रियोकसाला होगी इस विग्यानिक प्रियोकसाला में मनुस्षक ने जो जो खोच की है आदमी के संबन में उसका पूरा उपयोग किया जाना चाहिए एक आदमी ध्यान करने आता है लेकिन उसका blood pressure बढ़ा हुआ है इस आदमी को ध्यान में ले जाना आसान नहीं है इस आदमी को ध्यान में ले जाना कठिन है इसके रक्तचाप की जो अधिकता है वो इसके ध्यान में बाधा बनेगी पुराने आदमी के पास रक्तचाप को नापने का कोई माध्यम नहीं था लेकिन आज के ध्यान मंदिर में रक्तचाप नापने का माध्यम हो सकता रक्तचाप को कम करने की ब्यवस्था हो सकती और फिर ध्यान में ले जाने की सुविधा बनाई जा सकती हाँ एक बार आदमी ध्यान में चला जाए तो रक्त चाप में जाना मुस्किल हो जाएगा लेकिन रक्त चाप में डूबे हुए आदमी को ध्यान में जाना मुस्किल हो जाता है सारी दुनिया के योगियों ने अल्प आहार पर जोर दिया है कम खाने पर जोर दिया है उपवास पर, अल्प आहार पर, कम भोजन पर, सम्यक आहार पर, सारी दुनिया के योगियों ने जोर दिया है फिर भी उनके पास अल्प आहार क्या है इसकी ठीक ठीक जाच की कोई बैवस्था नहीं थी सिवाए अनुमान के ना उन्हें कैलोरीज का कुछ पता था ना उन्हें भोजन के तत्वों का कुछ पता था इसलिए कई बार ऐसा हुआ कि अल्प आहार के नाम पर जो चला उससे नुक्सान ही पहुचा आज हमारे पास बहुत विज्ञानिक डवस्था है कि एक आदमी को कितनी कैलोरी भोजन की जरूरत है और हम ये तेह कर सकते हैं कि उसकी कितनी कैलोरी कम हो जाएं तो उसे ध्यान में आसानी हो जाएगी कितनी कैलोरी जादा हो जाएं तो कठना ही हो जाएगी अगर जादा भोजन है तो ध्यान में कठना ही हो जाएगी क्योंकि जादा भोजन जादा नीन मांगता है उसे पचाने के लिए उतनी जादा नीन चाहिए कम भोजन कम मीन मांगता है और जितनी भीतर निद्रा कम पैदा होती हो उतना ध्यान का जागरन पैदा हो सकता है ध्यान तो जागरन है एक आदमी ध्यान करने बैठता है और जादा भोजन करके बैठ जाता है तो फिर कटना ही होगी लेकिन जादा भोजन से मतलब सिर्फ पेट में जादा चीजें चली जाएं इससे नहीं है क्योंकि हो सकता है एक आदमी ने बहुत साख सब्जी खा लिया हो पेट पर तो बजन जादा हो लेकिन भोजन जादा ना हुआ और एक आदमी ने थोड़ी सी मिठाई खाई हो पेट पर तो बजन कम हो लेकिन भोजन जादा हो गया और आम तोर से सादू सन्यासी मिठाई खाते रहे दूद पीते रहे रबड़ी लेते रहे इस बात के बिना ख्याल किये लेकिन उसका कोई उपाय नहीं था उसका कोई साफ ख्याल नहीं था आज हमारे पास उपाय है एक आदमी कितना सोए इस पर निर्भर करेगा कि उसकी ध्यान की गती कैसी हो सकेगी दोनों बातें संबंदित हैं अगर ध्यान ठीक हो जाए तो नीम ठीक हो जाएगी लेकिन ध्यान को ठीक करना उतना आसान नहीं जितना नीम को ठीक कर लेना आसान है पहले नीम ठीक कर लिजाए तो ध्यान में गती बहुत आसान हो जाएगी अब लोगों के पास नीम भी रही है वो रात भर सोय नहीं सुबह ध्यान करने बैठ गए है जो आदमी रात बर सोया नहीं वो ध्यान में सिर्फ सोयेगा इसलिए मंदिरों में पूजा करते हुए साधू को सुनते हुए लोग अगर सो जाते हैं तो बहुत हैरानी नहीं मैंने तो सुना है कुछ डाक्टर सलाय देते हैं कि धर्म सबा में चले जाना चाहिए अगर नीम ना आती हो मैंने सुना है एक बहुत बड़ा पादरी अपने एक मित्र को बार बार कहता था कि तुम कभी मेरा व्याख्यान सुनने आओ नहीं माना तो एक दिन वो मित्र सुनने गया पादरी अच्छे सच्छा जो बोल सकता था बोला बाहर जब दोनों निकलने लगे तो उसने अपने मित्र से पूछा कि कैसा लगा तो उसने कब पहुत ही ताजगी देने वाला रिफ्रेसिंग पादरी की हर्दे की धड़कन खुशी से बढ़ गई उसने का कौन सी बात तुम्हें इतनी ताजगी देने वाने लगी उसने का कि जब मेरी नींद खोली तो मन बढ़ा ताज़ा था इतना तो मुझे गर भी नींद आती तब भी इतनी ताजगी नहीं मिलती मैं जरूर आया करूंगा तुम्हारा भासन बहुत रिफ्रेशन था क्यों आखिर मंदिर में धर्म कथा में आदमें को नींद आ जाती बात क्या है बोर्डम उप पैदा हो जाए नींद आ जाती कोई चीज उबाने लगे नींद आ जाती और नींद की कमी हो तो जल्दी ही कोई चीज उबाने लगती जिनको नींद नहीं आती वो मेरे पास आते हैं वो कहते हमें नींद नहीं आती ध्यान से सैद नींद आ जाए उन्हें पता नहीं ध्यान से नीन जरूर ठीक हो जाएगा लेकिन नीन का ठीक होना ध्यान में जाने के पहले बहुत जरूरी अन्हें था ध्यान में जाना मुस्किल हो जाएगा कठिन हो जाएगा कठिन इसलिए हो जाएगा कि चित्त को पहली जरूरत नीन की और जैसे ही विस्राम में लाज़चित सो जाएगा और ध्यान में जरूवत है विस्राम में भी जागे हुए होने की Relaxed and aware एक तरफ सब विस्राम हो और एक तरफ सब जागा हुआ तब ही कोई ध्यान में प्रवेस कर सकता है और नीन्द का नियम यह है कि यहां हम विस्राम हुए बाहर कि भीतर नीद आ गई, रिलेक्स हुए कि नीद आ गई तो ध्यान में अक्सर लोग सो जाएंगे अब यह सारी ब्यवस्था आज की जा सकती है, नीन्द ना पी जा सकती है उनके सपने ना पर जा सकते हैं कि कितने सपने आपको आ रहे हैं आपको भी पता नहीं होता कितने सपने आ रहे हैं कैसे सपने आ रहे हैं कली एक साधीका मेरे पास थी ध्यान करना है उसे मैंने उसके सपनों के बावत पूछा उसने का कि सपनों से क्या मतलब आपको मुझे ध्यान करना है मैंने उससे का कि मुझे पूछना बहुत जुरूरी क्योंकि सपने ही मुझे बताएंगे कि तुम्हें सच में ध्यान करना है या कुछ और करना है उसने का सपने में तो मुझे सिवाय काम वासना के और हिंसा के हत्या के आग लगा देने के इस तरह की सपने आते हैं, तो मैंने कहा कि वही तुम्हारा चित्त करना चाहता है, अभी ध्यान मुश्किल पड़ेगा, पहले तो तुम्हारे सपनों को सुध करना पड़ेगा, जिस व्यक्ति को स्वय का सुध होना बहुत मुश्किल है, जिसके सपने भी अभी सात्विक न हो पाये हों, उसका सत्व सात्विक हो जाये, ये बहुत मुश्किल है, जिसके सपने अभी सांत न हो पाये हों, उसकी सत्ता सांत हो जाये, ये भी बहुत मुश्किल है, लेकिन आज से पहले सपने की ज नाचने की पूरी ब्यवस्था करना चाहता हूँ अब तो इन्जाम है जिसे आपका कार्डियोग्राम लिया जाता है वैसे ही आपके रात नीन के सपने का ग्राफ बन जाता है कि आपने कितनी देर सपने देखें किस तरह के सपने देखें वाइलिंड थे नानवाइलिंड थे sexual थे, नहीं थे sexual क्या था, सपने किस तरहे के थे, इसकी काफी जानकारी graph दे देता है और कितना सपना देखा रात पर क्योंकि ये जान के आप हैरान होंगे कि सपनों के संबन में जितनी जानकारी बढ़ी है उतना ये प्रतीत हुआ है कि चित्ते के भीतर भी वेब से तरंगे जब सपना चलता है तो तरंगे और तरह की होती जब सपना बंध होता है तो और तरह की होती और बड़े आश्चिर की बात है कि गहरी मीन में जो तरंगों की इस्थिती होती वही इस्तिती ध्यान की तरंगों में भी होती ध्यान में जब कोई व्यक्ति होता है तो उसके मस्तिस्त की तरंगें वैसी ही होती है जैसी तरंगें गहरी निद्रा में होती और जब कोई व्यक्ति सपने में होता है तो तरंगें वैसी ही होती है जैसे जब कोई व्यक्ति चिंता में होता है चिंता और स्वपनों का जोड़ है गहरी निद्रा और ध्यान का जोड़ है ये सारी व्यग्यानिक दवस्था इस ध्यान मंदिर में करने का ख्याल है और प्रत्यक व्यक्ति को व्यग्यानिक रूप से साहता पहुँचाई जा सके ये दरश्टी और मेरे देखे आज मनुस को ध्यान की जितनी जरूवत है उतनी किसी और चीज़ की जरूवत नहीं है क्योंकि आज मनुस जितना असांत है उतना मनुस असांत कभी भी नहीं था क्योंकि आज मनुस सभना की एन है क्योंस का आज में ऐतना असांत कि मानुस ये पक Elisa तो क्योंस तो